दोस्तों, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को एक बहुत बढ़िया GOOD NEWS देने वाला हूं। जी हां दोस्तों, GOOGLE और RBI मिलके जो है ये GOOD NEWS लाया है। सभी LOAN APPS के ऊपर जो है कुछ पाबंदियां लगा दिया गया है। तो क्या है वो इस वीडियो में आप लोगों को पता चलेगा। वीडियो ध्यान से देखिएगा, बिना स्किप किए पूरा देखना पड़ेगा, तभी आप लोगों को पता चलेगा। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाले सभी अपडेट्स आप लोगों को नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों, क्या है वो GOOD NEWS? दोस्तों, आप सबको पता है कि लोन एप्लीकेशंस किस तरीके से आप लोगों को हैरेसमेंट करते हैं। क्या करते थे वो लोग पहले, आप लोगों को जो है जब भी आप लोग लोन लेने जाते थे वहां पे आपका फोन का एक्सेस ले लेता था। उसके बाद क्या होता था कि आपका जब आप डिफॉल्ट कर जाते थे तो आपके फ़ोन से जो है फ़ोन पे कॉन्टैक्ट लिस्ट पे, अ, कॉल करते थे, आपके नाम पे जो है गंदा चीज़ें वो लोग बोलते थे, अ, धमकी देते थे, ठीक है। तो ये क्या होता है कि आपका जो प्राइवेसी था वो लीक कर देते थे यहाँ पे। तो GOOGLE ने कुछ फैसला लिया है LOAN APPS के ऊपर। इसके बाद जो है ये अप्लाई कब होगा? बहुत जल्दी, थर्टी फर्स्ट मई, जो कि बस कुछ ही महीने, मतलब एक महीने के आसपास जो है ये बाकी है। अभी जो है अप्रैल चल रहा है, इसके बाद वाले महीने के इकतीस तारीख के जो है ये लागू हो जाएगा। तो आप सबके लिए ये GOOD NEWS है। अब क्या है वो न्यूज़, वो पढ़ के मैं सुना देता हूँ आपको, उसके बाद मैं आपसे ये बातें जो है ये डिस्कस करूंगा। तो चलिए मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे चलता हूं और आप लोगों को थोड़ा सा जो है, अ, ये जो भी आर्टिकल आया है, जो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के थ्रू, अ, RBI या फिर GOOGLE ने जो, अ, बातें कहा है वो क्या है वो आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूं। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट्स में आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पे जो भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, लिखा है GOOGLE tightens personal loan policy for apps on Play Store, new rules effective from thirty first May. तो नया रूल जो है वो आ, आ रहा है थर्टी फर्स्ट मई से, जो कि लागू होने वाला है। तो ये क्या क्या रूल्स है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। GOOGLE has tightened personal loan policy for apps on Play Store after increased insistence of unethical recovery practice by digital lending apps. GOOGLE said it will prohibited lo- personal loan apps from accessing sensitivity, sensitive, uh, user data such as photos, videos, contact, precious locations, call logs, etc. The update policy change will come in effects on 31st May 2023. तो यहाँ पे बताया जा रहा है जो भी प्रॉब्लम्स ये लोग क्रिएट कर रहे थे, जैसे कि आपका phonehack करना, आपका फ़ोन से जो भी एक्सेस कर रहे थे, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, लोकेशन, आपका गैलरी वगैरह जो भी एक्सेस ये लोग करते थे, अब से जो है ये नहीं होने वाला है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आप सबके लिए ये GOOD NEWS है। यहाँ पे GOOGLE ने ये साफ तौर पे बता दिया गया है कि अगर कोई भी इस तरीके का करेगा, इस तरीके का जो है, अ, एक्सेस करने की कोशिश करेगा, वो एप्लीकेशन यहाँ पे, अ, मतलब रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। अब बाकी भी, बाकी भी यहाँ पे है, मैं वो पढ़ के सुना देता हूँ। GOOGLE has asked app to complete the personal loan app declaration for India and provide necessary documentation to support the declaration. For example, if the firm is licensed by Reserve Bank of India RBI to provide uh, personal loan, they must submit the copy of license for review. देखिए, इससे एक बहुत बढ़िया काम हुआ है। क्या हुआ है, अभी के टाइम यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो भी लोन एप्लीकेशंस है मार्केट में प्रेजेंट है, उनको जो है RBI का लाइसेंस प्राप्त अगर है उन लोगों को, तो वो कॉपी जो है वो GOOGLE को सबमिट करना होगा। तो इससे क्या होगा, जो फर्जी लोन एप्लीकेशन वो टोटली बैन हो जाएगा या फिर वहां पे आप अपलोड होगा ही नहीं। अब फर्जी लोन एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में दिखेगा ही नहीं, नया एप्लीकेशन तो आएगा ही नहीं, जो है वो तो गायब होगा ही, क्योंकि जो एप्लीकेशन जो एनबीएफसी है वो तो दे देगा लाइसेंस, लेकिन जो फर्जी लोन एप्लीकेशन वो तो देगा नहीं, कैसे दे पाएगा, उनके पास तो लाइसेंस है ही नहीं, तो वो हट जाएगा। तो इससे क्या है कि थोड़ा सा जो है सख्ती जो है पेश हो रहा है अभी जो है, ये थोड़ा सा जो भी सिक्योरिटी पर्पस है वो थोड़ा सा टाइट कर रहे हैं, ठीक है। LOAN APPS के मतलब जो भी है, जो भी कर रहे हैं ये लोग बहुत खराब कर रहे हैं, सबको पता है। तो GOOGLE को भी दिख रहा है भाई ये जो है हमारा नाम खराब कर रहे हैं यहाँ पे आके, ठीक है। GOOGLE प्ले स्टोर छोटा मोटा थोड़ी ना है यहाँ पे, बहुत बहुत बड़ा चीज़ है यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा है those who are not directly engaged on money lending activities and are only providing a platform to facilitate money lending by registered non-banking financial companies or users, bank users, they will accurately reflect this on declaration. In addition, the name of all registered NBFCs and banks must be prominently disclose the apps descriptions, it said. मतलब क्या है यहाँ पे, अब जो भी एप्लीकेशंस यहाँ पे आ रहे हैं अगर वो RBI से रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, लेकिन वो काम कर रहे हैं, वो एनबीएफसी की तरह काम कर रहे हैं, तो उनको भी डिक्लेरेशन देना पड़ेगा GOOGLE को। तो ये एक बहुत बढ़िया जो है खुशखबरी है आप सबके लिए। तो यहाँ पे बहुत बड़ा जो मुसीबत आप लोगों को जो है झेलना पड़ रहा था अभी के टाइम में, जो कॉन्टैक्ट लिस्ट एक्सेस करना, ये सब चीज़ें, ये सारा कुछ जो है बंद हो जाएगा, कोई कर ही नहीं पाएगा एप्लीकेशंस के थ्रू। आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट एक्सेस करने के लिए ये लोग परमिशन देगा ही नहीं GOOGLE से, ठीक है। तो ये बहुत बढ़िया एक न्यूज़ है। I hope कि आप सबको जो है ये न्यूज़ सुनने के बाद अच्छा लग रहा होगा। तो वीडियो को तो दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं वीडियोस बनाता हूँ, आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं आप लोगों को सपोर्ट करूँगा दोस्तों, सपोर्ट तो करता ही हूँ, आप लोग करिए, आप लोगों का प्यार दिखाइए दोस्तों। तो दोस्तों इसके बाद यहाँ पे लिखा है the tech giant has release a declaration form for lending app from India requiring specific disclosure. तो एक टेक जायंट जो है एक डिक्लेरेशन फॉर्म रिलीज किया है, उसको जो है फिलअप करना पड़ेगा उन लोगों को। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है, नॉर्मल चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है क्या, थोड़ा सा मेन चीज़ें मैं आप लोगों को पढ़ के सुना देता हूँ। तो अभी के टाइम में जो है यहाँ पे जो भी है एप्पल तो ये सब करने नहीं देगा, वो अलग बात है, वहाँ पे जो है थोड़ा सा सख्ती जो है है ही, लेकिन एप्पल स्टोर की तरह GOOGLE प्ले स्टोर भी अभी जो है थोड़ा सा जो है सिक्योरिटी जो है वो बढ़ा रहे हैं।
तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि Apple has always had tighter quality control on its app store, specially when it comes under data privacy, and any app और developer that does not adhere to the its rule is remove from app store. मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि एप्पल स्टोर में पहले से ही टाइटन था सिक्योरिटी, अगर कोई भी यहाँ पे छेड़खानी होता था तो एप्पल स्टोर से वो एप्लीकेशन गायब कर, मतलब हटा देता था वहाँ पे। तो यहाँ पे जो है एप्पल स्टोर की तरह GOOGLE स्टोर पर भी, मतलब प्ले स्टोर पर भी सेम तरीके का जो है चीज़ें होने वाला है अभी के टाइम में। तो यहाँ पे अगर नया एप्लीकेशन मतलब जिनके पास चला गया है वो तो अलग बात है, उनके लिए तो कोई मतलब चेंजेस यहाँ पे होने वाला नहीं है, लेकिन जो नए लोग अभी के टाइम में आएगा, जो लोन के लिए अप्लाई करेगा, उनके लिए ये बहुत बढ़िया खबर है, ठीक है। अब जिनके पास चला गया है वहाँ से तो रिसीव मतलब ये तो हट जाएगा, वो अलग बात है, लेकिन उनके सर्वर में तो आपका डॉक्यूमेंट्स तो रहेगा ही, तो इससे आप लोगों को उतना ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। लेकिन जो नए लोग हैं जो कि सोच रहे हैं लोन लेने के लिए, उनके लिए बहुत बढ़िया GOOD NEWS है, ठीक है। अब से जो है फ्रॉड लोन तो है ही नहीं, वो वहाँ पे आपके प्ले स्टोर जो देख रहे हो ना, प्ले स्टोर में फ्रॉड लोन दिखेगा ही नहीं, क्योंकि अभी जो है लाइसेंस का कॉपी देना पड़ेगा। अब बिना कॉपी में वहाँ पे सबमिट कर ही नहीं पाएगा, वहाँ पे अपलोड ही नहीं कर पाएगा एप्लीकेशन। तो यहाँ से क्या है कि फर्जी लोन एप्लीकेशन टोटली गायब, आप लोग ये सोच के मतलब मान के चलो अभी, ठीक है। और जो एनबीएफसी है उनके लिए तो लाइसेंस का कॉपी लगेगा, साथ ही में जो कि जितने भी प्राइवेसी पॉलिसी जो भी आपके पास से जो कि परमिशंस लेते थे वो परमिशंस अब नहीं ले पाएगा। सबसे मेन चीज़, आपका कॉन्टैक्ट एक्सेस कर लेता था, आपका गैलरी एक्सेस कर लेता था, आपका स्टोरेज एक्सेस कर लेता था, लोकेशन एक्सेस कर लेता था, वो अब नहीं होगा। तो दोस्तों ये जो है बहुत बढ़िया GOOD NEWS लाया है अभी के टाइम में। तो ये इफेक्टिव होने वाला है थर्टी फर्स्ट मई को, ठीक है। तो एक ही महीना जो है बाकी है, तो अब उसके बाद से जो है प्ले स्टोर में आप लोगों को फर्जी लोन एप्लीकेशन दिखेगा नहीं, और जो भी एनबीएफसी है वो आप लोगों से कोई भी परमिशन मांगेगा नहीं। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को जो GOOD NEWS मैंने दिया सुनने के बाद आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तब तक के लिए चलते हैं, टाटा बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत दोस्तों।